स्वामी डॉक्टर अवधेशपुरी जी महाराज आपसे ही शुरुआत करते हुए, बागेश्वर वाले बाबा की ओर से रामचरितमानस पर जो बयान दिया गया वो भी आपने सुना और हिंदू राष्ट्र बनाने की वकालत कर रहे हैं, क्या है इस पर जवाब आपका?
जी।
आप लोग भी इसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं या बड़बोलापन दिखा रहे हैं बाबा?
मेरा जवाब नहीं, बड़बोलापन तो ठीक है। अब इतनी जिस स्थिति में आज वो हैं उस स्थिति में आदमी का जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है, आत्मबल, वो बढ़ ही जाता है, नेचुरल है।
हम्म।
आ, लेकिन मैं एक बात ये जरूर कहना चाहूंगा कि रामचरित मानस पर उन्होंने जो बात कही है वो अपने आप में बिल्कुल सत्य है, क्योंकि इस धरती पर मानवता, समरसता, मानवीय मर्यादाएं और आदर्श जो भगवान राम ने स्थापित किए हैं वो और किसी ने नहीं किए, और वो रामचरित मानस में थे।
हम्म। ठीक है, जी हाँ, और हिंदू राष्ट्र
समाजवाद की स्थापना जो भगवान राम ने की है वो और किसी ने नहीं की।
क्या संत को शोभा देता है कि वो संविधान की इस तरह से धज्जियां उड़ाए, मखौल उड़ाए?
गोस्वामी तुलसीदास क्या
क्योंकि विरोधी दल यही कहते हुए उनके ऊपर हमलावर हैं कि हिंदू राष्ट्र की वकालत कोई संत कैसे कर सकता है।
जो, जो लोग निश्चित रूप से इन, इनके खिलाफ बोल रहे हैं या ये कह रहे हैं कि कैसे वकालत कर सकता है, उन लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की रात को 12 बजे लॉर्ड माउंटबेटन और पंडित जवाहरलाल नेहरू के बीच जिस रजिस्टर पर हस्ताक्षर हुए थे उसका अर्थ क्या था।
हाँ। हम्म। हम्म।
मैं कहना चाहूंगा कि ट्रांसफर ऑफ पावर एग्रीमेंट क्या था, क्या इस देश को आज तक बताया?
हम्म।
आज तक नहीं बताया। जब हम अपने स्वतंत्र भारत में रहने के बाद वो था एक सत्ता का हस्तांतरण और हमको कह दिया गया कि आपकी फ्रीडम है, आजादी है, क्या हम सत्ता के हस्तांतरण को आजादी कहेंगे?
जी। हम्म। हम्म।
डोमिनियन स्टेट है भारत, पाकिस्तान और भारत दो हिस्से हैं ब्रिटेन के।
नहीं, आप क्या बताना चाह रहे हैं कि 15 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान आजाद नहीं हुआ था? आप ये कहना चाह रहे हैं केवल सत्ता का हस्तांतरण हो गया था अंग्रेजों से, अब, अब हिंदुस्तान को मिल गया था।
नहीं, मैं ये कहना चाहता हूं कि हिंदुस्तान, मैं, मैं कहना चाहता हूं कि जो लोग अभी हिंदू राष्ट्र का विरोध कर रहे हैं ये उन्हीं लोगों की देन है कि भारत को पूर्ण रूप से आजाद नहीं कराया गया था।
जी।
महात्मा गांधी ने कहा था कि जो मिल रही है आजादी है, ये केवल सत्ता का हस्तांतरण हो रहा है, इसलिए महात्मा गांधी उस रात को अंग्रेजों के बुलाने पर भी उस कार्यक्रम में नहीं आए थे।
हाँ। जी।
तो मेरा कहने का मतलब ये, महात्मा गांधी जब स्वयं कह चुके हों कि कुछ सत्ता के लालची लोग सत्ता के लालच में सत्ता का हस्तांतरण कर रहे हैं, मैं इसको आजादी नहीं मानता, तो फिर ये किस लिए इतनी उछल कूद कर रहे हैं?
ठीक है, ठीक है। तो मतलब आपके, आपके कहने का मतलब यह है कि ये जो हिंदू राष्ट्र की संकल्पना को साकार करने की बात कर रहे हैं बागा, बाबा बागेश्वर, वो बिल्कुल ठीक है। आपकी बात से यही समझ में आया मुझे।
मैं ये कहना चाहूंगा, मैं ये कहना चाहूंगा कि जिस देश में 80% हिंदू रहते हों, अगर वो इसकी बात नहीं कर सकते हो तो क्या मतलब हुआ?
हाँ।
हम 80% हैं इस देश में, हमारे अनुसार अगर देश के कानून नहीं बनेंगे तो किसके अनुसार बनेंगे और क्यों बनेंगे?
हाँ। हम्म।
क्या उन लोगों के अनुसार जो कि पाकिस्तान में जब
ठीक है, कलीमुल हफीज जी इसका जवाब देंगे। एआईएमआईएम से हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्रमोद कृष्णन जी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पीठाधीश्वर हैं कल्कि धाम के। प्रमोद जी सीधे आपके पास आते हुए, अब अब अवधेशपुरी जी महाराज का तो यही कहना है कि हिंदू राष्ट्र की वकालत करके उन्होंने क्या गलत कर दिया, अस्सी फीसदी तो हिंदू हैं ही हिंदुस्तान में।
देखिए, हिंदू राष्ट्र की वकालत करके क्या गलत कर दिया, क्या गलत नहीं कर दिया, विषय ये नहीं है।
हम्म।
भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। जहां तक हिंदू राष्ट्र बनाने की बात है तो बीजेपी की सरकार है नौ सालों से, घोषित कर दो, पार्लियामेंट में बिल लाओ या ऑर्डिनेंस लाओ, हिंदू राष्ट्र घोषित कर दो, किसने रोका है? रोक कौन रहा है?
संत की बात है ना, बीजेपी तो कह नहीं रही है।
लेकिन अभी तो धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है ना, अभी तो
हाँ, यहाँ तो साधु संतों की ओर से कहा जा रहा है, उधर बाबा बागेश्वर कह रहे हैं, इधर हमारे साथ उज्जैन से महाराज जी जुड़े हुए हैं, वो कह रहे हैं। आपको लग रहा है कि माहौल तैयार किया जा रहा है हिंदू राष्ट्र के लिए हिंदुस्तान में?
नहीं, सवाल इस बात का है, नहीं नहीं, मैं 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 अपनी अपना विचार रख रहा हूं। अगर किसी को लगता है कि हिंदू राष्ट्र बनाने से भारत का उत्थान होगा, भारत का भला होगा, भारत विश्वगुरु बन जाएगा, तो घोषित करना किसका काम है?
हम्म।
ये तो सरकार का काम है ना, भारत की संसद का काम है।
हम्म।
ये मेरे कहने से हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा या किसी और के कहने से हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा। हम लोग जब देश आज़ाद हुआ तो देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई, उससे पहले सभी लोग, सभी धर्मों के, सभी जातियों के लोगों ने मिलकर के अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी। उसके बाद भारत आज़ाद हो गया, उसके बाद एक संविधान आया।
जी। हम्म।
तो अगर हम ये कहते हैं कि हम वर्तमान संविधान को नज़रअंदाज करके इसका प्रेम्बल बदलना चाहते हैं, हम इसका वो स्टेप बदलना चाहते हैं, तो फिर हमको पार्लियामेंट में एक बहस तो करानी पड़ेगी।
हम्म। हाँ।
तो मैं चाहता हूं कि ये तो काम सरकार का है, सरकार ने नौ साल से क्यों नहीं कराया, अब करा ले, हम कहां मना कर रहे हैं।
तो उधर विरोधी दल ये कहते हैं ना कि 1950 में जिस संविधान को बनाया गया उसमें सो पंथ निरपेक्ष था नहीं, उसको तो बाद में जोड़ा गया था, वो तो इंदिरा जी के शासनकाल में आ गया था।
आज चित्रा जी, आप बहुत ही विद्वान एंकर हैं, बहुत ही सुलझी हुई एंकर हैं। अगर इंदिरा गांधी जी ने कोई शब्द उसमें जोड़ दिया तो बीजेपी हटा दे उसे, कौन रोक रहा है?
हम्म।
ये कह दे कि ये सेकुलर कंट्री नहीं है,
हम्म।
किसने रोका? नौ साल में इतने विधेयक आए हैं, इतने बिल पास हुए हैं, इतने ऑर्डिनेंस आए हैं, हैं? किसने रोका है?
ठीक है राजू दास जी से जरा मैं एक टिप्पणी ले लेती हूं आपकी बात पर।
कर दीजिएगा आप। हम हमारी हैसियत क्या है? हमारे पास तो कांग्रेस पार्टी के
ठीक है सर, क्योंकि बीजेपी से कोई हमारे साथ इस वक्त मौजूद नहीं है और यहां पर संतों की एक राय निकलकर सामने आ रही है अलग अलग हिस्सों से, उस पर मेरा सवाल था राजू दास जी, आपने आचार्य प्रमोद कृष्णम को सुना, वो कह रहे हैं कि हटा दे फिर बीजेपी। हालांकि बीजेपी का इसमें अभी तो कोई रोल नहीं है क्योंकि ये bageshwar dham से शुरू हुआ और फिर ये विस्तार ले रहा है। हिंदू राष्ट्र क्यों बनाना चाहते हैं आप लोग जब देश का संविधान इसकी इजाजत नहीं देता है तो? अभी क्या दिक्कत है आपको?
देखिए, हमको किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं चित्रा जी, और हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र था, हिंदू राष्ट्र है और हिंदू राष्ट्र रहेगा, क्योंकि सनातन वाला देश है।
हम्म।
हम सर्वे भवन्तु सुखना सर्वे संतु निरामया, विश्व बंधुत्व और वसुधैव कुटुंबकम के भाव से समाज में कार्य और काम करते हैं।
हम्म।
सनातन संस्कृति सबको फलने और फूलने को अधिकार दिया और सबको गले लगाया और हिंदुस्तान में सब शांतिपूर्ण तरीके से रहते हैं। लेकिन जब आप कोई हिंदू राष्ट्र की बात करता है तो मैं पूछना चाहता हूं कि धर्म के आधार पर देश को बांटा किसने?
हाँ।
हमने तो बांटा नहीं भाई। देश में लड़ाई हर व्यक्ति ने लड़ा और लड़ने के बाद क्यों बना दिया हिंदुस्तान और पाकिस्तान? हिंदू हिंदुस्तान में रहेंगे, मुस्लिम पाकिस्तान में जाएंगे। पहली बात तो ये गलत हुआ।
हम्म।
अभी पूज्य आचार्य जी बोल रहे थे, आचार्य प्रमोद कृष्णम जी, ये सवाल उनसे है, ये ऐसा कार्य किसी ने क्यों किया?
हम्म। हम्म।
नंबर एक। नंबर दो, सभी लोग मैं देखता हूं लगातार धीरेन्द्र शास्त्री के पीछे पड़े हुए हैं कि धीरेन्द्र शास्त्री ऐसा कर रहे हैं, धीरेन्द्र शास्त्री वैसा कर रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं, एक एक चित्रा जी एक मिनट और, मैं पूछना चाहता हूं, ईसाई मिशनरियों के द्वारा वो तो सनातन को नहीं मानते हैं, तो ढोंग ढकोसला तामझाम क्यों करते हैं?
ठीक है। हाँ। ठीक है।